हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं टीम Pariksha Plus की ओर से। रमन मिश्रा मैं आपका स्वागत कर रहा हूं। आज दोस्तों मैं बात करने जा रहा हूं अभी JUNIOR ASSISTANT की जो आपकी परीक्षा कल हुई चार तारीख में, यानी चार दिसंबर में जो परीक्षा संपन्न हुई है उसके सॉल्यूशन को लेकर मैं आपके सामने आ रहा हूं। और ये जो आपका सेट है ये सेट ए है, इसका यानी पेपर वन ए का सॉल्यूशन मैं आपके सामने लेकर आया हूं। हिंदी सेक-, अभी सेक्शन पर मैं आपसे बात करूंगा, हिंदी सेक्शन के बाद फिर मैं आपसे जीएस पर बात करूंगा, उसके बाद रीजनिंग जो आपका सेक्शन है उसका सॉल्यूशन आशीष सर के द्वारा अभी आपको बताया जाएगा। तो देर ना करते हुए चलिए मैं शुरुआत कर रहा हूं आपके हिंदी सेक्शन, अ, सेक्शन की, जहां से आप मैच करा सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चंस वहां पर सही हो रहे हैं और कितने क्वेश्चंस आपके गलत हो रहे हैं। लगभग जो भी आंसर्स मैं बता रहा हूं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, आप आठ सौ सीरीज प्रश्नों की अगर देखें जो मैंने पढ़ाया है, इसमें अधिकतर जितने भी लगभग क्वेश्चन है आप पचास क्वेश्चन प्लस मान के चलिए कि आठ सौ सीरीज में मैंने डिस्कस किया है। इसलिए जो लोग भी वीडियो हमारे देखे हैं या जिन लोगों ने पीडीएफ उसका पढ़ा हुआ है वो सारे लोग बहुत अच्छा पेपर करके आए हैं। यानी आठ सौ प्रश्नों की सीरीज कई लोगों ने कॉल करके भी बताया कि सर आपकी सीरीज बहुत ही ज़्यादा सफल रही। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार। ऐसे ही सहयोग बनाए रखिए। लगातार टीम के द्वारा एक से एक अच्छे प्रोग्राम आप लेकर के आपकी तैयारी में जो बहुत ज़्यादा लाभदायक होंगे, टीम लगातार चलाती रहेगी। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सामने दिख रहा है। पहला प्रश्न बोल रहा है, रात्रि में विचरण करने वाले प्राणी को कहा जाता है। इसका सही जवाब अगर देखें तो निशाचर होगा, यानी जो रात्रि में विचरण करते हैं उनको निशाचर कहते हैं। दूसरा नंबर प्रश्न आपके सामने है। दूसरा नंबर कह रहा है जो खाने योग्य ना हो उसको अखाद्य बोला जाता है, यानी दूसरे का जवाब आपका ए विकल्प सही है। तीसरा प्रश्न बोल रहा है जिसके पास घर ना हो उसको अनिकेत बोलते हैं, यानी बी ऑप्शन सही है। चौथा प्रश्न अगर देखें, इनमें से कौन सा शब्द गुस्से का समानार्थी नहीं है, तो गुस्से का समानार्थी आपका क्रोध भी है, अमर्ष भी है, रोष भी है, अपकर्ष गुस्से का समानार्थी नहीं होता है, इसलिए आपका जो है सी विकल्प आपका इसमें जो है सही होगा। आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर पांच आपकी स्क्रीन पर है। इनमें से कौन सा शब्द मद का समानार्थी नहीं है, यानी मद का समानार्थी आपसे पूछा है, तो मद का समानार्थी अगर हम देखें इनमें से सही जवाब तो शिथिल आपका कहीं से भी मद का पर्यायवाची समानार्थी नहीं होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। छह नंबर प्रश्न आपके सामने है। छह नंबर प्रश्न कह रहा है जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में हट होता है उनका लिंग कैसा होता है, पुल्लिंग या स्त्री या नपुंसक लिंग या उभयलिंग। तो यह समझ जाइए जिन भी भाववाचक संज्ञाओं के अंत में हट होता है वो सभी की सभी स्त्रीलिंग होती हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर सात आपके सामने है।
सात नंबर आसान सा है, पुल्लिंग संज्ञा के स्थान पर स्त्रीलिंग स्त्रीलिंग कर देने से काला विशेषण का रूप क्या होगा? तो वो काली रूप में बदल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कव्वाली शब्द में कौन सा लिंग है? तो कव्वाली शब्द में जो लिंग देखें ये स्त्रीलिंग है। जहां पर भी इकारांत शब्द आए वो अधिकतर आपके स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। जब मैं क्वेश्चंस करा रहा था 800 प्रश्नों में, उनमें सभी प्रश्नों के बारे में मैंने लगभग आपसे बात की है। इसमें से रस छंद अलंकार को छोड़ दिया जाए, जो अलंकार के दो प्रश्न हैं, और सब के सब आपको 800 की वीडियो में मिल जाएंगे, अभी भी आप जाकर देख सकते हैं। संज्ञा के जिस रूप से स्त्रीयत्व का बोध होता है वो उसमें कौन सा लिंग होता है? स्त्रीलिंग होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, दस नंबर प्रश्न है। दस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि आकारांत स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन बनाने के लिए क्या किया जाता है, यानी जिनके अंत में आ हो, तो जैसे गाय लिखा है, ठीक है, स्त्रीलिंग है। अब इसमें अगर बहुवचन बनाना है तो अंत में ए जोड़ेंगे आप, यानी जहां पर आ है वहां पर अंत में ए जोड़ेंगे, तो सी विकल्प इसका एकदम उचित होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है उर्दू शब्द का बहुवचन शब्द क्या रूप क्या होगा? तो हमेशा सौदा जो शब्द है ये बहुवचन में भी वही सौदा ही लिखा जाएगा, यानी इसके रूप में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। अगले प्रश्न बारह नंबर पर बढ़ते हैं, मैं का बहुवचन होगा हम होगा, ठीक है, मैं का बहुवचन हम होगा। हम लोगों की लैंग्वेज रहती ना कि हम जा रहे हैं, अकेले जाएंगे तभी बोलते हैं हम जा रहे हैं, वो व्याकरणिक दृष्टि से अशुद्ध है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है? जैसे पहला कह रहा है कुछ शब्द भावना के कारण बहुधा बहुवचन में ही आते हैं। बी बोल रहा है व्यक्तिवाचक आकारांत पुल्लिंग संज्ञाओं का बहुवचन में रूप बदल जाता, एकदम सही है। कुछ अरबी बहुवचन शब्दों का प्रयोग हिंदी एक में एक वचन में होता है, एकदम सही है। बुढ़िया का बहुवचन में बुढ़िए सब रूप अशुद्ध है, यह भी सही है। इसमें यह भी सही है, अगर मान लीजिए आयोग दे रहा है इसका अशुद्ध तो वो ए को मान सकता है, क्योंकि यहाँ भावना के कारण लिखा है, ठीक, कि कुछ शब्द भावना के कारण बहुधा बहुवचन में आते हैं, यह सत्य है। जैसे प्राण हुआ, आंसू हुआ, ये सब बहुवचन रूप में आते हैं, ठीक है। तो आयोग अगर मानता है, वैसे मेरे हिसाब से इसमें चार के चारों विकल्प आपके उचित हैं, लेकिन आयोग ए को मान सकता है। तेरह नंबर प्रश्न। चौदह नंबर पर बढ़ते हैं, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? मतलब बहुत आसान सा पूछा है, तो चरण कमल बंदो हरिराई इसमें जो है रूपक अलंकार है यहां पर, ठीक है, समझ गए, तुलना हो रही है एक तरीके से, चरण कमल बंदो हरिराई। पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे कहता है, बांधा था विधि को किसने इन काली जंजीरों से, मणि वाले फड़ियों का मुख क्यों भरा हुआ है हीरो से। प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में कौन सा अलंकार? यह अतिशयोक्ति की बात हो रही है, क्योंकि यहां पर आप देखेंगे कि मणि वाले जो फंड आपके फन हैं, ठीक, उनका मुख किससे भरा हुआ है? हीरो से। तो ये अतिशयोक्ति की बात की जा रही है यहाँ पर। 16 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर 16 नंबर आपसे कह रहा है, इनमें से कौन सा कथन पूरी तरह तत्पुरुष समास से संबंधित है? इसमें पूर्व पद प्रधान होता है, इसमें पूर्व पद संख्यावाची होता है, इसमें प्रायः उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें पूर्व पद अव्यय होता है। तो तत्पुरुष समास की विशेषता दोस्तों ये होती है कि तत्पुरुष जो समास होता है उसका उत्तर पद आपका हमेशा प्रधान होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सत्रह नंबर प्रश्न, जिस सामासिक शब्द में पूर्व पद और उत्तर पद गौण होते हैं, तीसरा पद प्रधान, वहां आपका बहुव्रीहि समास होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अठारह नंबर प्रश्न, अनुरूप में कौन सा समास है, यानी रूप के अनुरूप अव्ययी भाव समास है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, यथोचित का सही संधि विच्छेद क्या होगा? यथाधन उचित, विकल्प सी आपका एकदम सही है, ये यथोचित बनेगा। विद्यार्थी शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? विद्याधन अर्थी, ठीक है, विकल्प बी आपने चुना है तो एकदम सही है, विद्याधन अर्थी विद्यार्थी बनता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 21 नंबर प्रश्न आपके जो है अयादि संधि से था, नाविक का सही विच्छेद संधि विच्छेद क्या है? नौ धन एक बराबर नाविक बनता है, ठीक है, ये अयादि संधि है। व्यवहार का सही संधि विच्छेद क्या होगा? वी धन अवधन हार व्यवहार होता है, ठीक है, ये थोड़ा सा अपने आप में सही प्रश्न रहा। अगला, सावधान का सही संधि विच्छेद बताइए, बहुत बढ़िया ये भी प्रश्न है। सावधान का सही संधि विच्छेद साधन अवधान होता है। सा का अर्थ होता है हिंदी में सहित, ठीक, अवधान का अर्थ होता है चेतना, तो चेतना सहित आपका क्या होगा? सावधान होगा, यानी सावधान अवधान, डी विकल्प। देखो मैंने सेम बेसिस पर ऐसे आपको कराया था जिसमें मैंने वर्तनी अशुद्धि रखी थी, एक अशुद्ध वर्तनी रखी थी, फिर शुद्ध वर्तनी, ठीक, मैंने बताया था कि यूपी ट्रिपल एस सी इस पैटर्न पर क्वेश्चन दे रहा है, देख लीजिए सेम पैटर्न को फॉलो किया है। आप मेरे वीडियोज में जाइए, वहां आपको ये मिल जाएगा जो जो चीजें मैं बता रहा हूं। महर्षि का सही संधि विच्छेद पता नहीं कितनी बार मैंने कराया है 800 प्रश्नों में, महाधन ऋषि होगा। आगे बढ़ते मैंने जो नोट्स दिया था हैंड रिटन, इसमें ये सब वर्णित है, चार पांच मैंने सिर्फ पॉइंट उठाए थे, लेकिन देखिए वहां से ही आपको सारे मिल जाएंगे। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है निश्चल का सही संधि विच्छेद, ये भी मैंने कराया है। निधन चल होता है निश्चल, क्योंकि ये विसर्ग संधि का आपका उदाहरण है। बार बार मैंने इस चीज को समझाया, कई बार कराया है, आप वीडियो देखेंगे वहां मिल जाएगा। फिर है आपका सत सद्धर्म का सही संधि विच्छेद, विसर्ग, ये आपका व्यंजन संधि का उदाहरण है। ता का बदलाव धा में हो जा रहा है, सतधन धर्म जो बनेगा वो ता का बदलाव दा में हो रहा है, ठीक, तो सतधन धर्म आपका सदधर्म बनेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 27 नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। आयुष और ऋचा बाजार गई, गलत है। राह चलते दोनों में तकरार हो गई, और देखते हैं इस कहानी को एक स्त्री लेखिका, जब लेखिका आ गया स्त्री का काम खत्म है, ये भी गलत है। बच्चे ने कहा पापा आ गए, ये भी गलत। बी विकल्प आपका सही है, राह चलते दोनों में तकरार हो गई। आगे बढ़ते हैं, अट्ठाईस नंबर प्रश्न आपका इस तरीके से बोल रहा है, निम्नलिखित शुद्ध वाक्य का चयन करें निम्नलिखित में से। गंदा पानी उबाल कर पिए, पड़ोसी ने मुझे स्वतंत्रता दिवस की बधाई दिया, यमुना का पानी गंदा और प्रदूषित, बच्चा लोग क्रिकेट खेलता, ये गलत हो गया। यमुना का पानी गंदा और प्रदूषित, यहाँ द्वैरक्त संबंधी अशुद्धि है, ये भी गलत हो गया। पड़ोसी ने मुझे स्वतंत्रता दिवस की बधाई दिया, नहीं दी होगा, ये भी गलत हो गया। केवल ए विकल्प आपका सही है, अट्ठाईस का ए। उनतीस नंबर प्रश्न पर बढ़ते हैं। उनतीस नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। सीधी लकीर खींचना बहुत कठिन है, जंक फ़ूड से मोटापा बढ़ती है, गलत है। हरा पेड़ ऑक्सीजन देते हैं, हरे पेड़ गलत है। मेरे घर में तुम्हारी स्वागत है, गलत है, यानी ये विकल्प उनतीस का सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है तीस नंबर। तीस नंबर आपसे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। ऑफिस में हर एक और प्रत्येक गलत हो गया। भूस्खलन से सैकड़ों घर तबाह हो गए, ये सही लग रहा। ये आदमी सबकी रात जानता गलत है। बीज बीच अंकुरित होने वाले, ये गलत है। बी विकल्प आपका तीस का सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। चाय ठंडा हो गया, गलत है। हलवा गरम गरम अच्छी लगती है, गलत है। पकने से पहले जामुन हरी होती है, गलत है। पेड़ लगाओ जीवन बचाओ, यही आपका सही है। इकतीस का डी विकल्प। आगे बढ़ते हैं, बत्तीस नंबर में बोल रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। ए बोल रहा मनुष्य के शरीर में स्थित आलस्य उस, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। बी बोल रहा वो जा रहे हैं, वह जा रहे हैं, ये गलत होगा। सुबह की हवा स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है, अच्छा होती है, गलत है। उन्होंने छक करके पेट भर, छक भर ही हो जाता, उसका मतलब पेट भर होता है, गलत है। ए विकल्प आपका सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तैंतीस नंबर आपका है, आँसू पीकर रह जाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आँसू पीकर रह जाना, चुपचाप दुख सह लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है आंधी आवे बैठ गंवावे, लोकोक्ति का जो है उपयुक्त अर्थ क्या है? आंधी आवे बैठ गंवावे, इसका सबसे बेस्ट इसमें से जो ऑप्शन होगा ये विपरीत परिस्थिति में उपयुक्त समय का इंतजार करना इसका सही अर्थ होगा। पैंतीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन सामने पर है, किताब का कीड़ा होना उपयुक्त अर्थ इसका क्या है? देखो किताब का कीड़ा जो बहुत बड़ा ज्यादा पढ़ने वाला होता है उसको बोलते हैं। कच्चा चिट्ठा खोलना का उपयुक्त अर्थ बताओ तो सारा भेद खोल दो, ये सही इसका अर्थ है, मतलब कच्चा चिट्ठा हमने खोल दिया। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर प्रश्न है, ये थोड़ा सा अच्छा है। त्रिशंकु होना का उपयुक्त अर्थ क्या है? जो किसी और का ना रह जाए उसको बोलते हैं त्रिशंकु में रह गया वो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अड़तीस नंबर प्रश्न है, कह रहा है भाई गति सांप छछुंदर केरी, इसका अर्थ क्या है? दुविधा में जो लोग पड़ जाते हैं उनके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, एकदम राइट ये आंसर है।
घाट घाट का पानी पीना, घाट घाट का पानी का मतलब अनेक क्षेत्रों का अनुभव जो व्यक्ति रखता है उसको कहते हैं ये घाट घाट का पानी पिया है। मूर्त शब्द का विलोम क्या होगा? मूर्त का विलोम अमूर्त होता है, ठीक, एकदम राइट ऑप्शन है। अगला बोल रहा है सम शब्द का विलोम क्या है? सम का विलोम आपका विषम होगा, सी विकल्प एकदम सही है इसका। आगे बढ़ते हैं, बयालीस नंबर प्रश्न, लोक शब्द का विलोम क्या होगा? लोक का विलोम परलोक होता है एकदम शुद्ध रूप में, अलोक विलोक में से कोई नहीं लेंगे। आगे बढ़ते हैं, सम्मुख शब्द का विलोम क्या है? सम्मुख का विलोम हमेशा विमुख होगा, ठीक है, सम्मुख मतलब सामने की ओर मुख, विमुख का मतलब उल्टा। अगला चौवालीस नंबर बोल रहा है कि वक्ता शब्द का विलोम है, वक्ता का विलोम श्रोता होगा, ठीक, मतलब बोलने वाले का विलोम सुनने वाला होगा। आवृत का विलोम पूछा है आपसे कि आवृत शब्द का विलोम क्या है? आवृत का विलोम अनावृत होता है, यानी सर जो आपका 45 नंबर है इसका विकल्प डी उचित है। छियालीस नंबर के ऑप्शन को देखें, छियालीस बोला निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नम का पर्यायवाची नहीं है। इस तरीके के यूपी ट्रिपल एस सी पहली बार, मैं बार बार आर्ट्स वाली वीडियो में आपको चेताता रहता था कि ये देख लेना लास्ट वाले क्वेश्चन भैया पूरे पढ़ लेना, ठीक है। आज नम का इसमें से पर्यायवाची आद्रा नहीं है, बाकी आपके तीनों शब्द नम का पर्यायवाची है। सैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कौन सा शब्द डर का पर्यायवाची नहीं है, ठीक, तो भीति, भय, त्रास और सीति। सीति इसका अर्थ नहीं है, बा, बाकी जो तीनों दिए हैं ये तीनों के तीनों आपके डर के पर्यायवाची हैं। सैंतालीस के बाद अड़तालीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कुशल का पर्यायवाची नहीं? कुशल का अर्थ दक्ष भी होता, निपुण भी होता, प्रवीण भी, अक्ष कहीं से भी नहीं है। बी विकल्प आपका सही है, कुशल का पर्यायवाची अक्ष नहीं होता है, ठीक है। उनचास नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका पक्षी का पर्यायवाची नहीं है? अब खग, पंथी, बिहग, द्विज, द्विज भी है, खग भी है, बिहग भी है, पंथी आपका पक्षी का कहीं से भी पर्यायवाची नहीं होता है। उनचास के बाद पचास नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुत्री का पर्यायवाची नहीं है? दुहिता, दौहित्र, तनया, सुता। देखो सुता भी, तनया भी, दुहिता भी। दौहित्र का मतलब नातनी होता है, ठीक है। पुत्री की पुत्री को जो है दौहित्र बोलते हैं, पुत्री की पुत्री, समझ गए ना, इसको दौहित्र बोलता है, नतनी इसको बोला जाता है, नातिन जिसको कहते हैं। इक्यावन नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निंदा का पर्यायवाची है? निंदा का पर्यायवाची कुत्सा होता है, इसमें से और कोई चीजें नहीं। स्तुति इसका जो है क्या है, विलोम है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, अगला प्रश्न कह रहा है बावन नंबर आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अब दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है? तो दुष्ट का इसमें से पर्यायवाची नहीं ढूंढना है, ठीक है। इसमें जैसे खल दिया, दुर्जन, अधम, ये तीनों है, खलक शब्द इसका पर्यायवाची दुष्ट का नहीं है। आगे बढ़ते हैं बावन के बाद तिरपन नंबर प्रश्न, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम शब्द के लिए अगर देखें तो प्रतीत शब्द यहाँ जो लिखा है ये आपका तत्सम नहीं तद्भव है, ये वाला तत्सम है इसका, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न है चौवन नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है कि कौन सा शब्द तद्भव है?
उल्लास, उच्छ्वास, निश्वास, उजास। उजास शब्द यहाँ पर तद्भव है, अन्य बाकी आपके तत्सम विकल्प दिए हैं। पचपन नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? देखो किशन यहाँ पर तत्सम नहीं, कृष्ण होगा, कटी, कर्क, कृष्काय, ये सब के सब आपके क्या होते हैं, तत्सम शब्दों में आते हैं। छप्पन नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? इसमें से अगर देखें कि कौन सा शब्द तद्भव नहीं है, ठीक, आंख बोल रहा, कान बोल रहा, अक्ष होता है, तद्भव नहीं यानी तत्सम है। अधर, अधर का अर्थ ओंठ होता है, ठीक है, तो इसलिए बी विकल्प आपका राइट है। छप्पन के बाद सत्तावन नंबर देखें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तत्सम नहीं है? तो अगर तत्सम नहीं है ये शब्द देखें तो पानिप शब्द आपका तत्सम नहीं, बाकी धृष्ट भी है, पृष्ठ भी है, पंख भी है, ये सारे के सारे आपके तत्सम हैं। अट्ठावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। अट्ठावन नंबर कह रहा है कौन सा शब्द तत्सम नहीं है यानी तद्भव है, तो यहाँ उपखान जो शब्द लिखा है ये आपका इसमें से शब्द नहीं है, तत्सम नहीं है। उनसठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बोल रहा है कौन सा शब्द तद्भव नहीं है, तो तद्भव इसमें से देखें, ठीक, 59 नंबर प्रश्न का जो सबसे उचित इसमें जवाब होगा वो जवाब विकल्प उपज होगा। उपज का अर्थ होता है पैदावार। यहीं पर आपका एक ऐसा प्रश्न है जो आपका जो है इसमें मतलब तत्सम नहीं, तत्सम है, बाकी के बाकी आपके सब तद्भव और देशज शब्द हैं। साठ नंबर अगर प्रश्न उठाएं, कह रहा है कौन सा शब्द तत्सम नहीं यानी तद्भव है, तो इसमें आपको उलझन ऐसा मिलेगा, यह तद्भव शब्द है, बाकी के बाकी आपके जो है तद आपके एक तरीके से वो तत्सम दिए हुए हैं। तो 60 प्रश्न इसके हो गए। अभी मैं 20 सेट लेकर आ रहा हूं, फिर अभी इसका जीएस भी बता रहा हूं, रीजनिंग भी आ रही, यानी दोनों सेट के। इसके बाद वाला जो आपका सेकंड आपका फर्स्ट सीरीज है उसका भी मैं सोल्यूशन आपको हिंदी अभी बहुत जल्द लेकर आ रहा हूं, इसके बाद उसी का मैं सोल्यूशन बता रहा हूं। तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए और दोस्तों को शेयर करिए। टीम Pariksha Plus आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती है।